Hello friends, welcome to only IAS. स्वागत है आपका हमारे नए लेक्चर में। आज हम बात करेंगे ऑपरेशन ट्विस्ट के बारे में। ऑपरेशन ट्विस्ट आरबीआई की एक पॉलिसी है जिसमें कि लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स को खरीदा जाता है और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स को सेल किया जाता है। ऑपरेशन ट्विस्ट क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, इसकी ज़रूरत क्या है, इसको आज हम कवर करें। देखिए, हाल में एक न्यूज़ आई थी कि फिर से ऑपरेशन ट्विस्ट का फेज़ टू स्टार्ट होने वाला है। इससे पहले फेज़ वन हुआ था जिसमें सेम पॉलिसी यानी कि लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स को बाय करना और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स को सेल किया गया था। दोबारा जो फेज टू होने वाला है सेकेंड ऑफ जुलाई 2020 से जो इसका नया राउंड स्टार्ट होने वाला है, इसके अंदर भी दस हज़ार करोड़ के लॉन्गर डेटेड जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स हैं उनको खरीदा जाएगा और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स को सेल किया जाएगा। याद रखिए, सेम अमाउंट का बॉन्ड लॉन्गेस्ट या बॉन्ड या सिक्योरिटी जो लॉन्गर पीरियड की होती है उसको बाय किया जाता है और शॉर्ट टर्म को सेल किया जाता है। आज का हमारा फोकस है समझना कि ऑपरेशन ट्विस्ट क्या है, क्यों आखिर ये long term short term bonds या सिक्योरिटीज का डिफरेंस आता है, क्या है यील्ड कर्व, हम समझेंगे इसका क्या इंपैक्ट होगा इंडियन इकोनॉमी पे और क्या ऑब्जेक्टिव्स या क्या लक्ष्य पूरे करना चाहते हैं आरबीआई इस कार्य के साथ। और ये जो अनकन्वेंशनल मेजर है, अनकन्वेंशनल इन द सेंस कि ये बार-बार आमतौर पर पॉलिसी में इस्तेमाल नहीं किया जाता है, क्यों हो रहा है इसका इस्तेमाल, ये सब आज हम कवर करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। ऑपरेशन ट्विस्ट का फेज वन लॉन्च हुआ था 2019 के दिसंबर के आसपास, जिसमें 10,000 करोड़ के लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज को बाय किया गया था और शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज को बेचा गया था। इसमें फोकस क्या था, क्या इसका ऑब्जेक्टिव था, वो था कि लॉन्ग टर्म सेविंग्स को डिस्करेज किया जाए। कोई भी जो जनता है वो लंबे सेविंग इंस्ट्रूमेंट में ना जाए। सरकार का लक्ष्य होता है कि लेट से आपके पास कुछ पैसे हैं, आपके पास मान लीजिए 2 लाख रुपए हैं, आप सोच रहे हैं मैं इन 2 लाख रुपए को एफडी में इन्वेस्ट कर देता हूँ 10 साल के लिए, तो आपको रिटर्न आ जाएंगे 12% का इंटरेस्ट, आपको बैंक में 4% इंटरेस्ट मिलेगा। तो आप सोचोगे क्यों ना मैं वहाँ ही चला जाऊँ, कुछ दिनों रख लेता हूँ पैसों को बैंक में या एफडी पे ताकि मुझे अच्छा रिटर्न मिल जाए। तो वो पैसा पड़ा रह जाता है बैंक में और डिमांड इकोनॉमी में तुरंत क्रिएट नहीं होती। अभी गवर्नमेंट ऐसा चाहती है कि लोग लॉन्ग टर्म में सेविंग्स ना करें और शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करें। मतलब आपको अगर पैसे लगाने भी हैं तो वहाँ लगाएं जो शॉर्ट टर्म। तो जैसे ही आप डिस्करेज करते हैं लॉन्ग टर्म सेविंग्स को, तो उसका इंपैक्ट ऐसा होता है कि शॉर्ट टर्म में लोन्स वगैरह थोड़े सस्ते हो जाते हैं। आप कंजम्पशन बढ़ाते हैं तो लोगों को लोन सस्ते मिलते हैं बैंक से, वो ज़्यादा खपत करते हैं और इकोनॉमी को एक बूस्ट मिलती है। यही फोकस है ऑपरेशन ट्विस्ट का, जिसका फेज़ वन एक साल पहले का ऑलमोस्ट आ, आ चुका था। अब इसका दोबारा जो फेज स्टार्ट हो रहा है, इससे पहले भी इसके कई राउंड्स चले थे, अलग-अलग राउंड में आरबीआई ऐसा कर रही थी। अब जो फेज टू होगा इसमें भी कई राउंड्स होंगे। तो हमारा आज का फोकस है इनको डिटेल में कवर करना, ताकि Prelims या Mains में अगर कुछ टर्म्स आ जाएं कि यील्ड कर्व बढ़ना क्या होता है, यील्ड कर्व घटना क्या होता है, या फिर इन्वर्टेड यील्ड कर्व क्या होती है, ये सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो जाएं। तो चलिए शुरू कर। अब देखिए ऑपरेशन ट्विस्ट में होता क्या है। ऑपरेशन ट्विस्ट में बाय करती है गवर्नमेंट लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स या सिक्योरिटीज को और सेल करती है शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज या बॉन्ड्स को।
इसका इंपैक्ट क्या होगा इकोनॉमी में बताइए। जैसे ही बॉन्ड कोई गवर्नमेंट या सिक्योरिटी सेल करेगी, इकोनॉमिक्स तो आपने पढ़ा होगा, इसका क्या इंपैक्ट होगा। इसका कारण है मॉनेटरी ईजिंग, ठीक है, मॉनेटरी टाइटनिंग नहीं, मॉनेटरी ईजिंग। टाइटनिंग और ईजिंग में फर्क होता है। टाइटनिंग मतलब आप लिक्विडिटी घटा देते हैं, तरलता बाजार में घट जाती है, मार्केट में पैसे घट जाते हैं। जब आप ईज करते हैं तो मार्केट में पैसा बढ़ जाता है। जब आप ऑपरेशन ट्विस्ट कर रही है कोई फेडरल बैंक, तो इसका कारण है कि वो चाह रहे हैं कि इकोनॉमी में तत्काल प्रभाव से पैसे बढ़ जाए, तरलता बढ़ जाए, लिक्विडिटी बढ़ जाए, मॉनेटरी ईजिंग हो जाए। तो ये जो ऑपरेशन ट्विस्ट है, इसका इंपैक्ट किस पे होता है? इसका इंपैक्ट होता है बॉन्ड की यील्ड पर, ठीक है। अब आप कहेंगे बॉन्ड तो एक इंस्ट्रूमेंट है, कई चीजें होती हैं, एफडीज हैं, सिक्योरिटीज हैं, कंपनीज के खुद के बॉन्ड होते हैं, तो गवर्नमेंट तो अपने पे काम कर रही है, तो मार्केट पे इसका क्या इंपैक्ट होगा? तो देखिए इसका इंपैक्ट लॉन्ग टर्म होता है और बाकी पर भी होता है, जिसे कहते हैं डोमिनो इफेक्ट। मतलब आपने एक लाइन से कई कार्ड बैठा रखे हैं ना, तो आप एक तो धक्का मारेंगे तो सारे कार्ड गिर जाएंगे। तो वही कहानी है इसके पीछे कि गवर्नमेंट अपने इंस्ट्रूमेंट को, अपनी सिक्योरिटीज की बाइंग सेलिंग से मार्केट में बाकी इंस्ट्रूमेंट के भी रेट पर इंपैक्ट करती है। यही है ऑपरेशन ट्विस्ट का बेसिक फंडा। अब ऑपरेशन ट्विस्ट शुरू कहां से हुआ? बेसिकली 2011 के आसपास अमेरिका की फेडरल एजेंसी है, उन्होंने ऑपरेशन ट्विस्ट शुरू किया था, जिसमें उन्होंने लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट को घटाने की कोशिश की थी। उनका एम था कि भाई लोग शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करें और उससे इनकी इकोनॉमी को थोड़ा स्टिमुलस मिला था, अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ी थी। तो इंडियन गवर्नमेंट भी चाह रही है पिछले कुछ समय से जो हमारी ग्रोथ रेट घट गई है कि इकोनॉमी में बूस्ट अप आए ताकि जॉब्स क्रिएट हों, लोग कार लोन लें, लोग बाइक लोन लें, ठीक है। ये फोकस है गवर्नमेंट का ऑपरेशन ट्विस्ट के अंदर। अब देखिए इसका कारण क्या है। ऑपरेशन ट्विस्ट इसलिए किया जा रहा है कि आप प्राइसेस को बढ़ाएं और यील्ड को नीचे करें। फिर से रिपीट करता हूं, ऑपरेशन ट्विस्ट के तहत बॉन्ड के दाम बढ़ जाते हैं, प्राइस बढ़ जाती है और यील्ड घट जाती है, ठीक है। अब आप यील्ड बताइए क्या होती है। यील्ड मतलब होता है, मान लीजिए आपने कोई इन्वेस्टमेंट की, आपको जो रिटर्न मिलेगा उस पर वो होता है यील्ड, ठीक है। और बॉन्ड की कीमत, जितने में आप बॉन्ड खरीदेंगे उसे कहते हैं प्राइस। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये कि भाई प्राइस ऊपर जाएगी तो यील्ड कैसे कम हो जाएगी। नॉर्मली हम समझते हैं कोई चीज़ महंगी है रिटर्न ज़्यादा मिलेगा, तो वो हम इसको कवर करेंगे अभी। लेकिन जो अभी लक्ष्य है पहले समझिए, ये लक्ष्य है कि लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स के प्राइस को गिराया जाए, बढ़ाया जाए और यील्ड्स को घटाया जाए। तो इसे ट्विस्ट कहते क्यों हैं? क्योंकि जो यील्ड है ना, आपकी जो कमाई है शॉर्ट लॉन्ग टर्म में, वो उल्टा हो जाती है। आमतौर पे क्या होता है, आप कोई भी इन्वेस्टमेंट अगर लॉन्ग टर्म लेंगे तो आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। किसी कंपनी से आप पैसे दे रहे हैं, भाई एक साल के लिए ले लो, किसी को आप दस साल के लिए दे रहे हैं, तो दस साल वाला आपको ज़्यादा इंटरेस्ट देगा, क्योंकि उसे उम्मीद होती है कि दस साल में और इंप्रूव करेगा। रिस्क आपका ज़्यादा है दस साल किसी कंपनी में पैसे लगाने में। तो यहाँ पर क्या होता है, ऑपरेशन ट्विस्ट में जो नॉर्मली होना चाहिए कर्व, वो ट्विस्ट कर जाना, मतलब उल्टा इंपैक्ट होता है मार्केट पे आपकी इन्वेस्टमेंट का, आपकी इनकम का, आपके ऊपर खुद भी। तो जो ट्विस्ट कर गया ना सिस्टम, इसलिए से कहते हैं ऑपरेशन ट्विस्ट। ये आरबीआई ने भी इख्तियार किया है, जो कि एक अनकन्वेंशनल मॉनेटरी पॉलिसी है। आमतौर पे जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस आरबीआई करती है, उनमें बॉन्ड्स की सेलिंग बाइंग होती है, किस लिए?
इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए, किस लिए? मार्केट की लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए। लेकिन यहाँ फोकस स्पेसिफिकली इन सब के अलावा लॉन्ग टर्म यील्ड्स को घटाने पे होता है, ताकि शॉर्ट टर्म खर्च बढ़ जाए। ठीक है, लॉन्ग टर्म में लोग ज्यादा खर्च करें, ना कि खर्च बढ़ जाए। खर्च आते हैं, इनकम घटाना लॉन्ग टर्म में फोकस होता है, बढ़ाना शॉर्ट टर्म को। अब मैं उम्मीद कर रहा हूं आपको चार चीजें यहाँ पे कंफ्यूजन है तो वो दूर रहे। यील्ड क्या होती है, प्राइसेस क्या होती है, और फोकस क्या है, ऑपरेशन ट्विस्ट क्या है। अगर थोड़ा सा डाउट बचा भी है तो भी हम और डिटेल में इसको आगे कवर करेंगे। अब देखिए, देखते हैं कि लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट को नीचे लाने की जरूरत क्या है आरबीआई को। लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट जब नीचे आती है तो लोन सस्ते हो जाते हैं। ठीक है, लोन सस्ते होंगे तो लोग कम सेव करेंगे। आपको पता लग रहा है कि अभी आपकी किसी कार पे सात परसेंट इंटरेस्ट पे आप लो, लोन ले सकते हैं, क्या पता आगे दस परसेंट हो जाए, तो आप फोकस करेंगे अभी लेने पे। अपनी सेविंग्स जो बैंक में आप सोच रहे हैं कि बारह परसेंट आपको एफडीआई पे रिटर्न मिलेगा एफडी पे, वो एफडी कराने के बजाय, फिक्स डिपॉजिट कराने के बजाय, गोल्ड में इन्वेस्ट करने के बजाय आप क्या करेंगे, कार ले लेंगे। ठीक है, तो उससे कार कम बिकेगी, कार के लोगों को काम मिलेगा, तो एक सर्कुलर क्रिएट होगा इकोनॉमी में, जहां इकोनॉमी ग्रो करेगी। ये लक्ष्य होता है लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट को कम रखने का। लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट जब कम होती है तो आपको ज्यादा इंटरेस्ट मिलता नहीं लॉन्ग टर्म पैसे कहीं रखने से। तो आमतौर पे जो लोग हैं जो बहुत सारा कैपिटल रखते हैं, किसी ने सौ, किसी ने दस करोड़ रुपए या किसी के पास सौ करोड़ है, वो कहीं उसको बॉन्ड कहीं इंस्ट्रूमेंट में लगाता उम्मीद में कि दस साल बाद कितना रिटर्न आ रहा है, वो कम आ रहा है, तो वो सोचेगा शॉर्ट टर्म में कहीं लगाया जाए। ठीक है, तो आप शॉर्ट टर्म में जो इंस्ट्रूमेंट खरीदेंगे उससे जल्दी पैसा मार्केट में मूव करेगा, कहीं पड़ा नहीं रहेगा, उससे इकोनॉमी तेजी से आगे भागेगी। ये होती है कहानी लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट को घटाने की। और ओपन मार्केट ऑपरेशन आरबीआई का है ये। ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होते हैं आपको पता होना चाहिए। मैं रिपीट करूंगा, ओपन मार्केट ऑपरेशन में आरबीआई करती क्या है, मार्केट में लिक्विडिटी या तरलता बढ़ाने के लिए बॉन्ड्स को खरीद लेती है। इससे मार्केट में पैसा आ जाता है। जब गवर्नमेंट ने बॉन्ड मार्केट से खरीद लिए तो मार्केट में पैसा आ गया, उससे क्या होगा, लोग ज्यादा लोन दे पाएंगे और इकोनॉमी थोड़ी बढ़ेगी। जब मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, मतलब मार्केट में पैसा ज्यादा होता है, चीजें कम होती है, ठीक है, रिपीट कर रहा हूं, इन्फ्लेशन जब बढ़ जाता है तब आरबीआई का फोकस होता है कि मार्केट से पैसा घटाया जाए, तो वो लिक्विडिटी को ईज करना चाहती है, ईज नहीं सॉरी टाइटन करना चाहती, तो वो क्या करेगी टाइटन करने के लिए, वो मार्केट से पैसा कम कर लेगी, मतलब बॉन्ड बेच देगी। यहां पर भी ऐसा हो रहा है, लेकिन यहाँ दो चीजें हो रही हैं। लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स आप बाय कर रहे हैं और शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स आप सेल कर रहे हैं। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे इसको, हम आगे और डिटेल में भी कवर करेंगे। देखिए, अब हम फोकस करते हैं कि बाइंग और सेलिंग जो होती है सिक्योरिटीज की या बॉन्ड्स की, उससे क्या इंपैक्ट होता है। जब भी आरबीआई इंक्रीज करना चाहती है मनी सप्लाई, तब वो क्या करेगी, उसको क्या फोकस क्या है। मान लीजिए आरबीआई को चाहिए कि बैंक के पास ज़्यादा पैसा हो लोगों को देने के लिए, इसका मतलब क्या है, कैसे वो ज़्यादा पैसा वहाँ आएगा, कैसे बैंकों के पास ज़्यादा पैसा होगा, ज़्यादा कैपिटल होगा, ज़्यादा कैपिटल होगा तभी तो इंटरेस्ट रेट घटेगी। मैं आपको फिर से समझाता हूँ। मान लीजिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास आज एक हज़ार करोड़ रुपए हैं जो उसे लोन में लगाने हैं, तो वो कितना इंटरेस्ट लेगी आपसे? आप उसके पास जाएंगे, कहेंगे भाई हमारा हज़ार करोड़ है हमारे पास, आपको लोन में देना है। तो आप कहोगे भाई मैं लोन तभी लूंगा जब आप मुझे नौ परसेंट पे दोगे। तो क्योंकि आरबीआई एसबीआई के पास बहुत सारा पैसा पड़ा है, वो सोचे कि भाई पैसा निकले कुछ तो इनकम आए, तो वो दस परसेंट की जगह आपको नौ परसेंट पे भी देने को तैयार है। लेकिन अगर एसबीआई के पास नौ सौ करोड़ रुपए हैं और उसके पास पचास कस्टमर्स हैं, तो वो सोचे कि भाई तुम नौ में दो मत दो, कोई हमें दस में दे देगा, दस, दस परसेंट दे देगा, कोई ग्यारह परसेंट दे देगा। तो जब एसबीआई के पास पैसे ज़्यादा होंगे तब उसकी ज़रूरत होगी कि वो लोन कम इंटरेस्ट रेट पे भी दे दे, ताकि उसका लिक्विड जो पड़-, कैश पड़ा हुआ उसके पास ना, जिस, जिस पे से कोई रिटर्न नहीं मिल रहा, उससे बेटर है वो आपके पास जाए, अब दस नहीं तो नौ परसेंट रिटर्न देंगे उसे। तो यही होता है कि जब बैंकों के पास कैपिटल ज़्यादा होता है तो लोन की रेट क्या होगी, घट जाएगी। तो इंटरेस्ट रेट घटाने के लिए क्या जाना चाहिए इकोनॉमी में? लिक्विडिटी, तरलता ज़्यादा होगी तो इंटरेस्ट रेट घट जाएगा, इंटरेस्ट घटेगा तो लोग लोन भी ज़्यादा लेंगे। तो शॉर्ट टर्म में बैंकों के पास पैसा कैसे बढ़ेगा, कैपिटल ज़्यादा कैसे होगा? इसलिए गव-, इसलिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स को क्या कर रही है, S B, S B I, R B I short term bonds को क्या कर रही है बताइए, बाय कर रही है, सेल कर रही है? सेल कर रही है, और लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स को बाय कर रही है। पर यहाँ खास बात यह है कि दस हज़ार करोड़ के वो जो शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स हैं और दस हज़ार करोड़ के लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स हैं, वो खरीद बेच के तो मनी सप्लाई बराबर रह गई, ठीक है, तरलता पे ज़्यादा इंपैक्ट तो पड़ा नहीं, क्योंकि मार्केट में तो पैसा उतना ही रह गया, क्योंकि बाय आपने जितने का किया उतने का आपने सेल किया। फर्क यही है कि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म का फर्क है। तो यहाँ पर लिक्विडिटी पर डायरेक्ट इंपैक्ट तो उसका नहीं होगा। तो ऐसा क्यों कर रही है आरबीआई? आरबीआई इसलिए ऐसा कर रही है कि वो इंटरेस्ट रेट घटाना चाहती है, ना कि मार्केट में कैपिटल पोजीशन। तो उससे होता क्या है, जो नॉर्मली बाइंग सेलिंग होती है उससे थोड़ा अलग इंपैक्ट होता है ऑपरेशन ट्विस्ट में। मैं ये समझाना चाह रहा हूं आपको कि नॉर्मली जब सिक्योरिटीज खरीदी बेची जाती है तो हमें इकोनॉमिक्स का बेसिक जो पता है कि मनी सप्लाई जब बढ़ाना होगा आरबीआई को, तो आरबीआई सिक्योरिटीज को सेल करके, और जब घटाना होगा, ठीक है, मनी सप्लाई को अगर घटाना होगा तो वो सेल करेगी। फिर से रिपीट करता हूं, सिक्योरिटीज जब सेल होती है तो मनी सप्लाई घट जाता है, और जब वो बाय करेगी तो मनी सप्लाई बढ़ जाएगा, क्योंकि बैंक के पास अगर बॉन्ड पड़े हुए हैं तो वो बॉन्ड उसने गवर्नमेंट को बेच दिए, गवर्नमेंट ने बैंक को बॉन्ड के बदले क्या दिया, पैसा। वो पैसा उसके पास पड़ा है, वो पैसे वो इंटरेस्ट पे लगाएगी, मतलब आपको मिलेंगे उससे। तो जब जब कोई बैंक आरबीआई को बॉन्ड बेच देता है तो उसके पास पैसे बढ़ जाते हैं, और जब जब वो आरबीआई से बॉन्ड खरीद लेता है तो उसके पास पैसे घट जाते हैं। ये नॉर्मल सिनेरियो है बाइंग एंड सेलिंग का सिक्योरिटीज को।
लेकिन अभी जो सिचुएशन है ऑपरेशन ट्विस्ट का, वहां पर आप बाय और सेल बराबर अमाउंट में कर रहे हैं। तो मेन लक्ष्य जो है वो आपका है लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज को घटाना और शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज में इंटरेस्ट बढ़ाना। ठीक है, ये आपका लक्ष्य है किसमें, ऑपरेशन ट्विस्ट में। अब आइए अब समझते हैं यील्ड कर्व को। यील्ड कर्व क्या होता है कि आपको किसी भी इन्वेस्टमेंट पे जो इनकम हो रही है, मतलब जो यील्ड है, लेट्स से सौ रुपए का आपने कोई बॉन्ड खरीदा, आपको सौ रुपए के दस परसेंट पर एनम पर वो बॉन्ड मिला है कि दस प्रतिशत ब्याज आपको हर साल दिया जाएगा। साल के अंत में आपको दस रुपए मिलेंगे और दस साल के बाद आपको सौ रुपये वापस कर दिए जाएंगे। तो हर साल दस रुपये मिले, मतलब सौ रुपये आपने ऐसे भी कमाए और सौ रुपये आपको बाद में भी मिलेंगे जब आपका बॉन्ड या आपकी इन्वेस्टमेंट मैच्योर हो जाएगी। तो जो दस परसेंट है ये आपकी यील्ड है। तो नॉर्मली ऐसा होता है कि जब भी कोई इन्वेस्टमेंट आप करते हैं तो वो लॉन्ग टर्म में आपको ज़्यादा रिटर्न देती है शॉर्ट टर्म के मुकाबले। अगर किसी कंपनी में आप दस साल के इन्वेस्ट कर रहे हैं, किसी कंपनी में आप तीस साल के इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो जितना समय बढ़ता जाएगा आपकी इनकम बढ़ती जाएगी। ऐसा आमतौर पे होता है, जैसे कि नॉर्मल यील्ड कर्व। ये क्यों नॉर्मल यील्ड कर्व ऐसा होगा, सिंपल एग्जांपल है। अगर आप अपने किसी दोस्त को हज़ार रुपये उधार दे रहे हैं दो दिन के लिए, अपने दूसरे दोस्त को आप हज़ार रुपये उधार दे रहे हैं एक साल के लिए, ठीक है, तो आपको रिस्क कहाँ ज़्यादा है? रिस्क है एक साल वाले पे ज़्यादा कि भाई एक साल आपके पास वो पैसा नहीं रहेगा, आपको नहीं पता एक साल में वो दोस्त आपको फिर मिलेगा भी या नहीं, वो पैसे याद रहेंगे या नहीं उसे, रिस्क ज़्यादा होता है। तो उसी तरह से जब कोई कंपनी से आप पैसे दे रहे हैं, उसको कंपनी को बॉन्ड में पैसे दे रहे हैं, पे कर रहे हैं, तो आप समझते हैं कि भाई अगर मैं तीस साल बाद पैसे लूंगा इस कंपनी से या लूंगी इस कंपनी से, तो तीस साल के बाद वो कंपनी रहेगी या नहीं रहेगी, वो एक क्वेश्चन मार्क है। मार्केट कैसा रहेगा आपको पता नहीं है, तो रिस्क बहुत ज़्यादा है। तो उस रिस्क को कवर करने के लिए कंपनी आपको लंबे समय पे ज़्यादा रिटर्न देती है। जितना लंबा आप कंपनी के साथ रहेंगे, नॉर्मली कहीं भी इन्वेस्ट करेंगे तो आपको यील्ड ज़्यादा मिलेगी। तो ये होता है नॉर्मल यील्ड कर्व, ठीक है। और इन्वर्टेड, इन्वर्टेड यील्ड कर्व ऐसा दिखता है, मतलब समय के साथ आपकी इनकम बढ़ने के बजाय घटने लग जाएगी। किसी कंपनी के साथ आप तीस साल रहे तो आपकी इनकम घट गई बढ़ने के बजाय। तो ये है नॉर्मल यील्ड कर्व, ये है इन्वर्टेड यील्ड कर्व। समझ आ रहा है आपको कि इन्वर्टेड यील्ड कर्व में कर्व में जो स्लोप है वो इन्वर्टेड है और इसकी कर्व की स्लोप अपसाइड डाउन है। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे यील्ड कर्व क्या है दोनों का। अगर मैं कंपेयर करूं यील्ड कर्व को, नॉर्मली जो कर्व होता है वो ऐसा जाता है, टाइम के साथ वो बढ़ता जाएगा, यील्ड आपकी समय के साथ बढ़ेगी। और जब इन्वर्जन होता है तब इस तरह से होता है कि आपका जो कर्व है वो गिर गया, ठीक है, ये इन्वर्टेड है और ये नॉर्मल है। तो आप समझ रहे हैं कि लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स में यील्ड कर्व इन्वर्ट होना मतलब आपकी जो यील्ड है, जो आपकी इनकम है, वो लॉन्ग टर्म में घट जाएगी। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, लॉन्ग टर्म में आपको पैसे ज्यादा मिलते हैं, शॉर्ट टर्म में कम मिलते हैं। पर जब यील्ड कर्व इन्वर्ट हो जाती है तो ये इन्वर्जन, यही कोशिश होती है गवर्नमेंट की शॉर्ट टर्म में इकोनॉमी को रन करने के लिए कि भाई आप शॉर्ट टर्म में पैसे लगाएं ना कि लॉन्ग टर्म में। ये होता है यील्ड कर्व इन्वर्जन। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा ये।
अब देखते हैं रिटर्न की कहानी क्या होती है। मैंने जैसे आपको बताया कि इंडिया ने ऑलरेडी ऑपरेशन ट्विस्ट आरबीआई ने किया था, फोकस था लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट को गिराना, जो आपको गेन लॉन्ग टर्म में होगा, शॉर्ट टर्म के गेन को बढ़ाना। तो अगर आप 10 साल के जो यील्ड का परसेंटेज है रिटर्न का, अब आप देखें तो अक्टूबर 2019 के आसपास 8% मिल रहा था, अभी ये घट के 7.78% में हो गया। तो ये देखिए, ये जो है ये ट्रिपल ए मतलब सबसे हाईएस्ट रेटेड कॉर्पोरेट बॉन्ड्स हैं और ये गवर्नमेंट बॉन्ड है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अगर आपको 1 लाख रुपए बॉन्ड में लेने हैं, अगर आप गवर्नमेंट का बॉन्ड लेंगे 10 साल के लिए मान लीजिए, तो आप सिक्योर रहेंगे कि 10 साल बाद इंडिया की सरकार तो रहेगी, कंफर्म हो आप। तो इंडियन गवर्नमेंट आपको कह रही है कि भाई मैं तुम्हें 7% दे रहा हूं रिटर्न, 7% रिटर्न गवर्नमेंट आपको दे रही है आपके पैसे पे, तो आप कहेंगे भाई गवर्नमेंट पैसे ले लो मेरे, 7% रिटर्न मुझे दे दो, क्योंकि मैं सिक्योर हूं कि आप रहोगे इतने सालों बाद। कंपेयर कीजिए कि उसके सामने अंबानी की कंपनी आती है रिलायंस, कहती है भाई मुझे भी बॉन्ड बेचना है, मैं भी 7% देने को तैयार हूँ। आप कहोगे भाई दस, सात, सात, दस साल बाद आपकी सर-, किस स्थिति में रहेगी कंपनी मुझे नहीं पता, तो मैं आपको क्यों दूं, मैं गवर्नमेंट्स को देता हूँ जो ज़्यादा सिक्योर है। तो रिलायंस कहेगी चलो आपको गवर्नमेंट 7% दे रही है, मैं आपको 11% रिटर्न देने को तैयार हूँ उसी बॉन्ड पर। ठीक है, ये जो ट्रिपल ए रेटेड है मतलब हाई रेटेड, तो इसमें अलग अलग रेटिंग होती है, डबल ए, ए ए माइनस, लेकिन ट्रिपल ए रेटेड बॉन्ड्स बहुत हाई, हाईली रेटेड बॉन्ड्स होते हैं। लेकिन हाई रेटेड बॉन्ड्स भी गवर्नमेंट से ज़्यादा इंटरेस्ट देते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट तो सिक्योर है, रिस्क किसी भी हाल में गवर्नमेंट में सबसे कम होता है, तो रिटर्न आपको रिलायंस ज़्यादा देगा। रिलायंस आपको कहेगी भाई गवर्नमेंट से ज़्यादा इंटरेस्ट दे रहे हैं तो अब हमसे बॉन्ड ले लो। तो आप देखिए जो लॉन्ग टर्म बॉन्ड था कुछ समय पहले वो कितना रेट पे था, 8.5 पे। 2 साल बाद अभी 2000 जनवरी के आसपास 2020 में रिटर्न घट गई। वो क्यों हो रही है? क्योंकि गवर्नमेंट आरबीआई पुश कर रही है कि लॉन्ग टर्म यील्ड घट जाए। जैसे जैसे सरकार की लॉन्ग टर्म यील्ड अभी 6% हो गई, उसी तरह इनकी भी सात आठ पॉइंट छह से घट के सात पॉइंट अठहत्तर तक आ चुकी है, मतलब लॉन्ग टर्म यील्ड घट गई। तो ये है ट्विस्ट डाउन करना। आमतौर पे जो बढ़ना चाहिए आपका रिटर्न इन्वेस्टमेंट अब उतना नहीं बढ़ रहा है। ये आपको मैंने दिखाया कैसे रेट डाउन होती है और क्यों जैसे ही गवर्नमेंट अपनी रेट गिराएगी बाकी के रेट भी गिर जाएंगे, क्योंकि गवर्नमेंट एक मानक होती है, ठीक है, स्टैंडर्ड की क्वालिटी, इससे सेफ कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होती गवर्नमेंट सिक्योरिटी से। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी अगर 7% आपको रिटर्न देगी तो अगर कोई और बंदा या कोई और कंपनी या कोई और आपसे आके पैसे उधार ले जा रहा है तो आप कहेंगे कि भाई सरकार को क्यों ना दूं, तुम मुझे ज़्यादा रिटर्न दो तभी मैं तुम्हें पैसे दूंगा या दूंगी। तो ये है कहानी, क्या है ट्विस्ट करने की इसको। अब आप एक चीज़ समझते हैं कि ये होता कैसे है, ठीक है। लेट से टाटा से आपने 100 रुपये में एक कूपन लिया 10% रिटर्न पे, तो हर साल आपको टाटा दस रुपए देगी, हर साल आपको टाटा दस रुपए दे रही है, दस साल तक आपको देगी ये, और जब आपका टेन्योर खत्म होगा तो एक सौ पाँच रुपए देगी। ये आपका है क्या, मैच्योरिटी के बाद मिलने वाला अमाउंट, ये आपका इंटरेस्ट है जो आपकी यील्ड है, मतलब आपकी टेन परसेंट यील्ड है, ठीक है। लेकिन कुछ समय बाद क्या हुआ, रिलायंस की कंपनी ने कहा कि भाई हमें भी बॉन्ड निकालना है और हम मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, तो रिलायंस आ रही है, रिलायंस कह रही है आप सौ रुपये ले जाओ बारह परसेंट इंटरेस्ट पे, सौ रुपये दे दो बारह परसेंट इंटरेस्ट देंगे। कोई और कंपनी आगे कह रही है कि हम, एयरटेल आगे कह रही है हम आपको पंद्रह परसेंट रिटर्न देंगे। तो मार्केट में इंटरेस्ट रेट क्या हो गई, बढ़ गई। अब आपको, आप दस साल तो बैठे नहीं रहेंगे बॉन्ड लेके, आपको जरूरत है निकलने की। एक होता है प्राइमरी मार्केट, प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट। प्राइमरी मार्केट जब आप कंपनी से सीधा कोई चीज़ खरीदते बेचते हैं, यानी डायरेक्टली आपने टाटा से बॉन्ड खरीदा या रिलायंस से खरीदा, कंपनी ने बॉन्ड इशू किया, आप उसके प्राइमरी मतलब प्रमुख बायर हैं, सीधा आपने पहले खरीदा बेचा। फिर एक सेकेंडरी मार्केट होता है, सेकेंडरी मार्केट आपने टाटा से या किसी कंपनी से बॉन्ड ले लिया है, उसके बाद आप मार्केट में आके किसी और को बॉन्ड बेच रहे हैं। आपने आज बॉन्ड खरीदा दस साल के लिए, लेकिन आप अगले साल निकलना चाहते हैं उस बॉन्ड से, आपको पैसे चाहिए, तो आप किसी पर्सन को आके बेच दोगे बॉन्ड कि भाई ये बॉन्ड ले लो, दस साल बाद रिटर्न ले लेना, तो उसे कहते हैं सेकेंडरी मार्केट। ठीक वैसा ही से शेयर मार्केट में होता है, जहां एक आईपीओ होता है, मतलब इनिशियल पब्लिक ऑफर, वो कंपनी सीधा लोगों को बेचती है शेयर, लेकिन उसके बाद आप जो शेयर मार्केट में जाकर शेयर खरीदते हैं वो किसी और आदमी से खरीद रहे होते हैं जिसने वो शेयर कंपनी से खरीदे होते हैं, मतलब आप सेकेंडरी मार्केट में हो। सिमिलरली जो बॉन्ड होल्डर्स होते हैं वो प्राइमरी मार्केट से पैसे खरीदने के बाद सेकेंडरी मार्केट में जाते हैं। जब आप सेकेंडरी मार्केट में जा रहे हैं और इंटरेस्ट रेट बढ़ गई है, ठीक है, मार्केट में दूसरी कंपनी आपको ज़्यादा इंटरेस्ट दे रही है, तो अगर आप बॉन्ड बेचने किसी को जाएंगे कि भाई मैंने टाटा का एक बॉन्ड है जो आपको बेच रहा हूँ, टाटा में उसे मैंने सौ रुपये में लिया था, आपको दस परसेंट यील्ड देगी, वो आपको कहेगा भाई अभी टाटा मुझे दस सौ रुपये के इन्वेस्टमेंट पे पंद्रह परसेंट यील्ड दे रही है, रिटर्न दे रही है, तो मैं आपका बॉन्ड क्यों खरीदूं? तो भाई आप उसे कहोगे आप तो ऐसे बिकेगी नहीं, तो आप क्या करोगे, सौ रुपये का बॉन्ड उसे आप कहोगे ठीक है नब्बे रुपये में ले लो, क्योंकि मार्केट रेट बढ़ गई है, तो आप अपना लॉस घटा रहे हैं, या फिर आप उसे दो साल बाद बेच रहे हैं, तो आपने दो साल बाद जब बेचा उस बॉन्ड को तो ऑलरेडी आप बीस रुपए कमा चुके हो उस बॉन्ड से। आप उसे कह रहे हो भाई तुम नब्बे रुपये में ले लो और दस साल बाद तुम्हें एक सौ पाँच रुपये मिलेंगे और तुम्हें हर साल इंटरेस्ट भी मिलेगा, नब्बे में ले लो, असल कीमत इसकी सौ रुपये है पर मैं तुम्हें नब्बे में देने को तैयार हूँ। तो उससे आपको क्या फ़ायदा है, आपने ऑलरेडी दो साल में बीस रुपये कमा लिए हैं इंटरेस्ट पे और आपके नब्बे रुपये मिल रहे हैं, तो आपको ओवरऑल एक सौ दस रुपये मिल रहे हैं और आप वो पैसे लेके कहीं और इन्वेस्ट कर लेंगे जहां पे इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है। वो आपने बॉन्ड सेल कर दिया। जिस इंसान ने वो बॉन्ड नब्बे रुपये में खरीदा है उसको फ़ायदा ये है कि जब वो मैच्योर होगा तो उसे एक सौ रुपये मिलेंगे ज़्यादा, जितने में खरीदा उससे ज़्यादा, और हर साल वो आठ साल इंटरेस्ट भी कमाएगा। तो प्राइसेस, इंटरेस्ट रेट जब घटती है तो बॉन्ड की प्राइस गिर जाती है, मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ती है तो बॉन्ड की प्राइस घट जाती है। I hope आपको समझ आ रहा है। अब ये प्राइस घटती बढ़ती कैसे है?
लंबे इन्वेस्टमेंट पे आपको पता है इंटरेस्ट आपको ज़्यादा मिलता है, लेकिन अगर आप किसी इंडियन इकोनॉमी में हैं जहाँ ग्रोथ रेट बढ़ रही है, लोग समझते हैं कि आज जितनी बड़ी कंपनी है दस साल बाद कंपनी और बढ़ जाएगी, ठीक है, मेरे पैसे और बढ़ जाएंगे। तो एक डेवलपिंग कंट्री में आपको इंटरेस्ट रेट ज़्यादा मिलता है किसी डेवलप्ड कंट्री से, क्योंकि वहाँ कंपनी की ग्रोथ थोड़ी कम होती है। लेकिन लेट से कभी रिसेशन आ गया या मार्केट डाउन हो गई तो इंटरेस्ट रेट घट जाएगा। तो जैसे ही इंटरेस्ट रेट घटेगा तो आपके बॉन्ड की प्राइस बढ़ जाएगी। मैं रिटर्न बता रहा हूँ, आपने सौ रुपए का बॉन्ड जो टाटा से लिया था दस परसेंट इंटरेस्ट रेट पे, मान लीजिए अभी इकोनॉमी खराब हो गई और अभी मार्केट का रेट एट परसेंट पे आ गया है, अब कंपनियां आठ परसेंट ही दे रही हैं रिटर्न। तो आप अगर किसी को बॉन्ड बेचने जाएंगे और आप कहेंगे कि भाई मेरे पास एक टाटा का बॉन्ड है सौ रुपए का, दो साल बाद आप उसके पास बेचने जा रहे हैं, आपने ऑलरेडी बीस रुपए कमा लिए हैं इससे, आप उसे कह रहे हैं कि भाई तुम अगर किसी और से बॉन्ड लोगे तो तुम्हें आठ परसेंट मिलेगा, लेकिन मैं तो तुम्हें अभी दस परसेंट दे रहा हूँ इस बॉन्ड पे, क्योंकि जब मैंने बॉन्ड लिया था दस परसेंट पे एग्रीमेंट हुआ था। तो आप उसे कहोगे कि दुनिया अभी मार्केट में नब्बे रुपए में आठ परसेंट रेट है, तो तुम मुझे इस सौ रुपये बॉन्ड के एक सौ पाँच रुपये या एक सौ दस रुपये दो, तभी मैं सेल करूंगा, क्योंकि रिटर्न ज़्यादा मिल रहा है अभी मेरे बॉन्ड पे। तो मार्केट की इंटरेस्ट रेट घट गई है, लेकिन आपकी प्राइस बढ़ गई है, क्योंकि आपकी रेट तो पहले से फिक्स थी। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा कि मैं क्या समझा रहा हूं। जैसे जैसे मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, आपकी बॉन्ड की प्राइस क्या होगी, घट जाएगी। मार्केट में इंटरेस्ट रेट घटा, आपकी बॉन्ड की प्राइस बढ़ जाएगी। यह है इनवर्स रिलेशन। ऐसा काम होता है कि बॉन्ड के मार्केट में, ठीक है। तो यील्ड कर्व जो है जब इन्वर्ट होती है, मतलब जब आपको लॉन्ग टर्म में कम रिटर्न मिल रहा होता है, इसका मतलब इंटरेस्ट रेट क्या हो गई या घट गई है। मार्केट में अब आपको ज्यादा इंटरेस्ट नहीं मिल रहा उस बॉन्ड पे, इसीलिए लोग समझते हैं कि पैसे देके निकलूं और कहीं और शॉर्ट टर्म में इन्वेस्ट करूं। तो नॉर्मली जो लॉन्गर इंटरेस्ट, लॉन्गर ड्यूरेशन के लोन होते हैं उनमें ज्यादा रिटर्न मिलना चाहिए, लेकिन अभी यील्ड घट गए हैं क्योंकि गवर्नमेंट ऐसा चाह रही है घटाना, ताकि शॉर्ट टर्म में आके मार्केट में पैसा आए। I hope आपको समझ आ रहा है। अब इसी चीज में जो यील्ड कर्व की बात मैंने की कि आपको कितनी रिटर्न्स मिल रही हैं, इन्वेस्टर्स बॉन्ड यील्ड पे समझ रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में रिटर्न ज्यादा नहीं आएगा, तो इंटरेस्ट रेट क्या होगी, घट जाएगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर टाटा के सौ रुपए के बॉन्ड जो आपने लिए थे दस साल के, अभी क्या है मार्केट में आपने दस परसेंट रेट पे लिया था, अभी सबको लग रहा है कि भाई आगे जाना कि मार्केट खराब हो रहा है, चाइना से जंग होने वाली है इंडिया की, तो, तो इंटरेस्ट रेट घट जाएंगे। तो लोग आपको आके कहेंगे कि भाई हमें एक सौ दस में दे दो, एक सौ बीस में दे दो, जो रेट दे रहे हो उस पर दे दो, क्योंकि मार्केट में इंटरेस्ट रेट घटेगी, तो आपके प्राइस इंडिविजुअली बढ़ जाएंगे, आपके प्राइस के रेट। I hope आपको समझ आया हो ये। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब मार्केट के आप कर्व को देखते हैं यील्ड की, वो आपको दर्शाता है कि इकोनॉमी की सिचुएशन कैसी है। अगर एक ऐसी कर्व बन रही है, ये कौन सी कर्व है, इन्वर्टेड कर्व है या नॉर्मल कर्व है? ये नॉर्मल कर्व है, ये टाइम है, ये रिटर्न है। तो जैसे जैसे कर्व इन्वर्ट होगी, मतलब अगर रिटर्न ऐसा बन रहा है शॉर्ट टर्म में ज़्यादा मिल रहा है आपको रिटर्न, और तो आप कहेंगे कि भाई अभी इकोनॉमी की हालत थोड़ी खराब है। अगर ऐसा रिटर्न है मतलब उम्मीद है लोगों को कि समय के साथ इकोनॉमी ग्रो करेगी, रिटर्न ज़्यादा आएगा। तो ये है कर्व की कहानी। I hope आपको समझ आ रही होगी कि फ्लैट कर्व जब होगा, ठीक है, बिल्कुल फ्लैट कर्व है, लेट्स से ऐसा, ये आपका रिटर्न है, ये आपका टाइम है, इंटरेस्ट है, ये आपका टाइम है, तो आपका फ्लैट कर्व है मतलब अभी इन्फ्लेक्शन पॉइंट है, ठीक है। अब इसके बाद या तो ये ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, इस पॉइंट के बाद या तो ऐसे चली जाएगी या तो ये नीचे आ जाएगी, तो वहाँ इन्वेस्टर रुक जाते हैं, ठीक है। यह है यील्ड कर्व की कहानी, ऐसा होता है यील्ड कर्व। तो ऑपरेशन ट्विस्ट का फोकस है इंटरेस्ट रेट लॉन्ग टर्म में घटाना और शॉर्ट टर्म में बढ़ाना, ताकि मार्केट में पैसा बढ़े इन शॉर्ट टर्म और इकोनॉमी को बूस्ट मिले। अब इंडिया के केस देखते हैं, इंडिया में क्या कहानी है। इंडिया में लोग बोरो करते हैं मनी ट्रेजरी बिल से, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज से। तो जैसा मैंने आपको बताया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी बहुत ही सेफ इंस्ट्रूमेंट माना जाता है, जो कभी मार्केट डूबेगा नहीं, सरकार कभी डूबेगी नहीं। तो सरकार आपके पैसे पे आपको ज्यादा रिटर्न दे सकती है। तो जैसे ही सरकार की रेट, सरकार कोशिश करके अपने बॉन्ड की रेट घटा रही है लॉन्ग टर्म में, तो बाकी कंपनी भी आपको उसी हिसाब से अपनी रेट कम देगी। अगर गवर्नमेंट आज आपको दस परसेंट दे रही थी तो प्राइवेट आपको बारह देगी रिटर्न, लेकिन अगर गवर्नमेंट आठ दे रही है तो प्राइवेट कंपनी कहेगी भाई तुम जाओगे तो जाओगे कहाँ, अब हमें दस परसेंट पे दो, ठीक है, बॉन्ड रिटर्न हम इतना ही रिटर्न देंगे। तो ये है कहानी सप्लाई डिमांड की, ऐसा बिहेव करता है यील्ड कर्व, ऐसे डिपेंड करता है मार्केट। तो ये था इंडिया का केस कि जहाँ पर जो कर्व है नॉर्मली वो क्योंकि डेवलपिंग मार्केट है, आज जो ग्रोथ है, जो इंडियन इकोनॉमी आज दो ट्रिलियन डॉलर्स या उम्मीद आपको पंद्रह साल बाद वो पांच ट्रिलियन डॉलर या दस ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी, तो आपको उम्मीद है इंटरेस्ट रेट बढ़ते ही जाएंगे। तो जो कर्व कैसे फॉर्म करेगा, ये टाइम है पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, ये रेट है पांच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट। तो टाइम के साथ क्या होगा, टाइम के साथ आपके रिटर्न्स बढ़ेंगे, ठीक है, ना कि घटेंगे। तो ये था केस ऑफ इंडिया। आइए अब समझते हैं कि ये ट्विस्टिंग जो होती है रेट की काम कैसे करती है। इसमें मैंने जैसे मैंने आपको समझाया कि बॉन्ड की प्राइस और यील्ड में इनवर्स रिलेशन होता है, प्राइस कम होगी तो यील्ड ज्यादा होंगे आपके लिए, मार्केट के इंटरेस्ट से आपकी यील्ड उल्टा काम करेगी। तो यील्ड और प्राइस की जो कहानी मैंने आपको समझाई थी, इससे इकोनॉमी की ग्रोथ भी पता चलती है, ठीक है। तो आपने जैसे रेट को बदला, लोग शॉर्ट टर्म में आएंगे, पैसे खर्चेंगे, लोन सस्ता होगा, कार ज्यादा खरीदेंगे लोग, तो आपकी जीडीपी कहाँ जाएगी, ऊपर, ठीक है। ऐसे काम होता है रेट का। हमने आज जो अभी तक कवर किया इसके बाद रिवाइज करके देखते हैं हमने क्या कवर किया। हमने आज पढ़ा था क्या, इन्वर्टेड कर्व। इन्वर्टेड कर्व कैसा होता है, नॉर्मल कर्व कैसा होता है, मुझे ड्रॉ करके बताइए। क्या इन्वर्शन होता है कर्व का, ऐसा क्यों होता है? ऑपरेशन ट्विस्ट में गवर्नमेंट क्या करती है ये मुझे बताइए। और ऑपरेशन ट्विस्ट इंडियन इकोनॉमी को कैसे बूस्ट कर सकते हैं ग्रोथ। नॉर्मल कर्व क्या होता है, लंबे ड्यूरेशन में लंबा इन्वेस्टमेंट, लंबा रिटर्न। इन्वर्टेड क्या होता है, लंबे टाइम में कम रिटर्न, ठीक है। ये आपका कर्व हो गया इन्वर्टेड कर्व। ऑपरेशन ट्विस्ट में लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज को क्या करेगी गवर्नमेंट और शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज को क्या करेगी मुझे बताइए। क्या था ऑपरेशन ट्विस्ट, कहां से आया था? अमेरिका की फेड ने किया था ऐसा। इसे ऑपरेशन ट्विस्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि कर्व को ट्विस्ट कर देती है ये। इसका फायदा क्या है कि आदमी लॉन्ग टर्म के बजाय शॉर्ट टर्म में देखता है। यील्ड कर्व कैसा होता है, यील्ड का मार्केट के इंटरेस्ट रेट से क्या रिलेशन है, ठीक है, यील्ड का इंटरेस्ट रेट से क्या रिलेशनशिप है, यील्ड क्या प्राइस से क्या रिलेशनशिप है, कहां पे इनवर्स है, कहां पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। I hope आपको ये लेक्चर सही लगा होगा और आज के लिए हमारा इतना ही था। Thank you very much.